मेहनत सब करते हैं, सेम सामग्री सभी के पास में है, मोस्टली 90% सामग्री सेम होती सभी के पास में। फिर कमी कहाँ रहती है? तो मुझे लगता है कि कमी कहीं ना कहीं सक्रियता में रहती है। अब मैं ये नहीं कहूँगा कि हर व्यक्ति समर्पित नहीं होता। देखो, कोई बाड़मेर छोड़ के बाहर बैठा है या गांव छोड़ के शहर में आया है तो निश्चित तौर पे समर्पित तो होता है। मैं कहूँ कि बच्चों में कंटिन्यूटी नहीं होती, सतत सातत्य नहीं होता, निरंतरता नहीं होती, ये भी गलत है, क्योंकि सारे बच्चे ऐसे भी नहीं होते, बहुत सारे बच्चे कंटिन्यू मेहनत भी करते हैं। मैं ये भी नहीं कह सकता कि इनके पास में मटेरियल गलत है, मटेरियल कोई गलत होता ही नहीं, सब मटेरियल ही सही होता है। मैं ये भी नहीं कहूँगा कि बच्चे लापरवाह है और ये है वो है, तो हर व्यक्ति लापरवाह भी नहीं होता, कई बहुत सीरियसली भी मेहनत कर रहे होते हैं। मैं ये भी आरोप नहीं लगाऊंगा कि आपने टारगेट तय नहीं किए। हाँ, बेरोज़गारी में टारगेट याद आते नहीं है, सही बात ये है। उनको रोज़गार की आवश्यकता होती है, बेरोज़गारी ख़त्म करने की ज़िद होती है, तो वो पशु परिचर से लेके जहाँ भी उसका सेटलमेंट बैठे वो कोशिशें करता है कि कहीं भी छोटी मोटी नौकरी लग जाए। तो ऐसी संशय की स्थिति में, ऐसे भय के माहौल में ऐसे टारगेट सेट कम बच्चे कर पाते हैं, लेकिन ठीक है, फिर भी चल जाता है, कोई ज़रूरी नहीं है। तो इन सारे कारणों से इतर और क्या कारण हो सकता है? ये सब करने के बावजूद भी अगर कोई असफल हो रहा है तो एक और भी कारण मुझे नज़र आता है, आपकी सक्रियता या निष्क्रियता। पैसिव हैं आप कि एक्टिव हैं आप, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि अगर आप कैसे विद्यार्थी हैं, अगर आप सक्रियता से युक्त हैं, आपको लगता है कि नहीं आप बिल्कुल सक्रिय विद्यार्थी हैं, सक्रियता है आप में, है ना, तो डेफिनेटली कुछ चीज़ें होगी जो आपको यूँ कहिए कि अगर फॉलो कर रहे हैं तो ठीक है, नहीं कर रहे हैं तो भी कोई बात नहीं। अब आप कितने एक्टिव हैं मैं देखते हैं। सबसे पहली चीज़, एक सक्रिय विद्यार्थी क्या कर सकता है? एक एक्टिव स्टूडेंट जो होता है, एक्टिव स्टूडेंट जब भी पढ़ता है उसका मस्तिष्क जो है वो कैसे काम करता होगा? अगर नहीं कर रहा तो आप इसका अभ्यास करना, पहली चीज़। सबसे पहली बात, जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ रहे होते हैं तो एक निष्क्रिय स्टूडेंट क्या करता है कि बस लाइन टू लाइन पढ़ता जाता है, उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि वो पढ़ क्या रहा है। पूरी पूरा पेज पढ़ लिया या पूरा पैराग्राफ पढ़ लिया या अध्याय पूरा पढ़ लिया, लेकिन पूरा पढ़ने के बाद में भी उसको पता नहीं है कि उसने क्या पढ़ा है। ये निष्क्रियता का सबसे बड़ा पैमाना है। आपको क्या करना चाहिए, आप जब भी पढ़ते हैं तो आप पढ़ते वक्त, जैसे एक पैराग्राफ ही पढ़ा, आप कल्पनाएं कीजिए। इतिहास पढ़ रहे हैं तो कम से कम आप इमेजिनेशन कीजिए कि क्या हुआ होगा। पैरा पढ़ने के बाद में आप कम से कम थोड़ी देर नज़र पैरे से हटा के आंखें बंद करके सोचिए कि ऐसा था, उसमें यहाँ था, थोड़ा सा इमेजिनेशन आना चाहिए।
हम सतत रूप से किताब में आंखें गड़ाए बैठे हैं और कुछ भी सोच नहीं रहे हैं, उसके ऊपर इमेजिनेशन नहीं कर रहे हैं, तो ये निष्क्रियता का गुण है। जब भी पढ़ रहा होता है तो मस्तिष्क में उसके प्रश्न चलते रहते हैं कि इस पैराग्राफ से क्या प्रश्न बन सकता है, कैसे प्रश्न बन सकता है। तो उसने जब भी पढ़ा तो पढ़ने के बाद में आप कम से कम इस फॉर्मेट में रहने चाहिए कि आप उससे यह निकाल सको कि इसका इस टाइप से प्रश्न बन सकता है, है ना। तो आपको फिर उसको उस एंगल से पढ़ोगे तो परीक्षा में आपके लिए कुछ भी दिक्कतमय नहीं होता। और तीसरी बात, आप अवधारणा पहले पढ़िए और अवधारणा कंसेप्ट समझने के बाद में जैसे अवधारणा होती है उसके बाद में प्रश्न हल कीजिए, उसके बाद इनकी व्याख्याएं पढ़िए। जैसे जहां कहीं भी महत्वपूर्ण बात लगती है वहां पे अंडरलाइन कीजिए। आपको अगर अंडरलाइन के साथ साथ में आप जो भी हाशिए होते हैं उसके नीचे आसपास वहाँ फुट नोट डालिए, है ना, फुट नोट लिखिए, क्योंकि ये चीज़ें होती हैं ना, ये जब आप रिवीजन कर रहे होते हैं तब आपका ध्यान सीधा उन बिंदुओं पे पड़ता है और आप उनको बहुत व्यवस्थित तरीके से फुट नोट्स को जो है वो आपको ध्यान में आएंगे, आप वहाँ बढ़िया तरीके से रिवीजन जो है वो कर सकते हैं। ये करना बहुत ज़रूरी होता है।